हाई गाइज वेलकम बैक टुन अगर सेशन मैं आभा बनूट लेकर आई हूँ आपके लिए करंट अफेस का एपिसोड नमबर 690 आज की तारीक है 17 जून 2020 हमारे दो चानल्स है पिनेकल और फ्रंटिर आई एस अगर अभी तक आपने इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया त के लावा हर वीडियो के एंड में आपसे क्विस के पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कॉमेंट सेक्शन में जरूर करना है स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विस के साथ पहला प्रशन है विश्व बुजुर्ग दुर्वयवार जागरुकता दीवस कब मनाया जाता है इसका करेक्ट आंसर है पंदरा जून उसके लावा दूसरा प्रशन है हाल ही में किस प्रसिद बॉलिवूड अभीनेता ने आत्महत्या की है तो सा करेक्ट आंसर है सुशान सिंख राजपूर्ट में स्टार्ट करेंगे आज के सेशन का पहला क्वेस्चन हाल ही में किस के अरोपों के बाद अपने पद से स्तीफा दे दिया श्री अबिल गाजियेव ने पद से स्तीफा देने का कारण यह बताया है कि वे अपने खिलाफ ब्रश्टाचार के मामले में धखल से बच सके किरगे संसद ने सरकार और प्रधान मंतरी के अलोचना की और रेडियो आवर सकते हैं बात करें किर्गेस्तान की कैपिटल की तो इसका गरेक्ट आंसर है बिश्क केख और अगला प्रश्न देखेंगे नासा के और में औरुक्र उडौप कर वाली नीजी क्रू फ्लाइट को मानव अंतरिक्षियान की पहली महिला प्रमुख बनने के लिए पदोनत किया नासा के प्रमुख जिम ग्रिडेंस्टाइन ने कैथी लाइडर्स को मानव अनवेशन और संचालन मिशन निर्देशाले का नेतेत्र करने के लिए चुना है कैथी ने कमर्शिल क्रू और कमर्शिल कार्गो प्रोग्राम दोनों को सफलता पूर्वक प्रबंदित किया है राश्टरबदी डॉनल्ड ट्रम के प्रशासन दुवारा निर्धारित नासा के कारक्रम का अदेश दो हजार चॉबिस में एसलेस रॉकेट और ओरियन कैप्सुल का उप्योग करके चंदरमा पर पहली महिला सहित दो अंतुरिक्ष यात्रों को भेजना है यहाँ पर अगर एक क्विक रिविजन की बात करें तो विश्व के महा सागरों की सबसे गहरी ग्यात जगा चैलेंजर डीप में उतरने वाली पहली महिला कौन बन गई है तो इसका जबाब है कैथी सुलीवर्ड अगले प्रशन की बात करें यहाँ पर भारत एक संसापक सदस्य के रूप में जी पी ए आई में शामिल हो गया है जी पी ए आई क्या है यहाँ पर आपको फुल फॉर्म बतानी है तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है ऑप्शन इंबर बी ग्लोबल पार्टनर्शिप और आर्टिफिशल इंटेलिजेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत संयुक्त राज्य अमेरिका ब्रिटेन यूरोपियन संग ऑस्ट्रेलिया सहित दुनिया के अगरनी देशों के साथ एक लीग में शामिल हो गया है जिन्होंने आर्टिफिशल इंटेलिजेंस पर संस्थापक सदस्य के रूप में शामिल हो गया है एक संस्थापक सदस्य के रूप में शामिल होने से भारत आर्टिफिशल इंटेलिजेंस के वैश्विक विकास में सक्रिय रूप से भाग लेगा भारत ने हाल ही में राष्ट्री AI रननीती और राष्ट्री AI पोर्टल लॉंच किया है अगला प्रशन देखेंगे अंतर राष्ट्रिय योग दिवस 2020 की थीम क्या है तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो हो ऑप्शन नमबर A योगा आट होम और योगा विद फामिली यह सामूहिक सबा नहीं होगी इस साल की थीम योगा एट होम और योगा विद फामिली है आयूश मंत्राले ने भी लोगों से अपील की है कि वे अपने घरों से 21 जून को सुबा 6 बजे योग के 6 अंतराष्ट्रे दीवस के अफसर पर योग प्रदर्शन के लिए शामिल हो प् बताना है कि बिश्व पर्यावरंद दिवस 2020 की थीम क्या है तो इसका करेक्ट आंसर था बायो डाइवर्सिटी यह भी आपको ध्यान रखना है अगला प्रशन देखेंगे किस देश के स्वास्त मंत्री ने अधिकारिक करोना वारिस टोल विवाद के बीच इस्तीफा दिया है तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्षिन नंबर बी चिली यहां फोटो में देख सकते हैं दक्षिन अमिरीकी देश चिली के स्वास्त मंत्री ने करोना वारिस महामारी को लेकर इस्तीफा दे दिया है चिली में अब तक करोना वारिस के 1.67 लाक मामले सामने आ चुके हैं वही 3101 लोगों की मौत हो चुकी है चिली के सरकार पर ये आरोप लग रहा था कि वहें WHO को मौत के आंकड़ों को कम करके दिखा रही है चिली की अबादी सिर्फ 1.90 लाक है इसकी वजह से करोना के 1.67 लाक मामले होने को खतरनाक समझा जा रहा है बहुत के आंकड़े बढ़ने की वजह से भी चिली सरकार पर दबाव बढ़ रहा था इसकी बाद स्वास्त्यमंत्री जेमी मनालिच ने इस्तिफा दे दिया था बात करेंगे चिली की आपे आप देख सकते हैं इसकी कैपिटल है संटागियो और करंसी की बात करें तो है चिली अन पैसुट अगला क्वेस्चन देखेंगे कोविड नाइटीन की गलत सूचना के खिलाफ भारत ने बारा अन्य देशों के साथ मिलकर संयुक्त राष्ट्र के किस पहल का नेतेत्व किया है तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है option number B verified यहाँ पर आप देख सकते हैं संयुक्त राष्ट्र में भारत और बारा अन्य देशों न कोरोना पर गलत सूचना से निपटने के लिए verified पहल का नेतेत्व किया है कोरोना से संबंदित भ्रामक सूचना से निपटने के लिए 130 से अधिक देश इस पहल का समर्थन कर रहे हैं संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थाई प्रतिनीधी संयुक्त राष्ट्र संचार प् समाधान यह recovery package को भी बढ़ावा देगा जो संकट से निपटने और गरीबी असमानता और भूख के मूल कारणों का समाधान करेगा अगले प्रेशन की बात करें दादा भाई निवर्जी की जीवनी निवर्जी पाइनियर ओफ इंडियन नाशनलिजम किसने लिखी है यहां प्रेक्ट आंसर है option number D दिनियर पटेल ने ये किताब को लिखा है इतिहास कार्ग दिनियर पटेल ने दादा भाई निवर्जी की जीवनी निवर्जी पाइनियर ओफ इंडियन नाशनलिजम लिखी है इसे Harvard University Press द्वारा प्रकाशित किया गया है पटेल दक्षिन कैरोलीना विश्व विदाले में इतिहास विभाग के एक सहायक प्रोफेसर है वह BBC News, New York Times, The Hindu और स्क्रोल में भी अपना योगदान देते हैं यह पुस्तक दादा भाई नियोर जी के जीवन अध्यों को ब्रिटिश संसत चुनावों में उनके भियान और लंडन के उनके राजनितिक कारें को प्रदर्शित करती है यहाँ पर और कुख रुडिशन की बात करें और बर्णिग पुस्तक आपको यहाँ पर बताना है किसने लिखी है? बुक का नाम था बर्डनिंग आपको बताना है यह पुस्तक किस ने लिखी है यहाँ पर जो correct answer है वो है मेगा मजूमधार ने अगले प्रशन की बात करें नीमन निखित में से किसने भारत का पहला online delivery अधारित gas trading platform launch किया है यहाँ पर जो correct answer option number C है Indian Energy Exchange ने अब आप देख सकते हैं भारत को पहला प्राकृतिक gas trading platform उपलब्ध हुआ है इससे पारदर्शिय demand supply मिलान के जरिये gas के स्थाई बाजार मुल्य की खोज करने में मदद मिलेगी पेट्रोलिम मंतरी धर्मेंदर प्रधान Indian Gas Exchange IGX का उधगाटन किया जिससे प्राकृतिक gas की trading शुरू हो जाएगी IGX देश का पहला automated राश्ट्रे स्थर का trading platform है जिसके जरिये एक gas बजार को आगे बढ़ाने और देश में gas के व्यापार में मदद मिलेगी चुरूआत में इसका व्यापार गुजरात के दाहेज और हजीरा और आंधर प्रदेश के physical hub में होगा आगे चल कर इसके लिए नए केंदर बनाए जाएंगे कीमत की खोज के लिए exchange खरीदने वाले बेचने वाले से समय सीमा में बोलिया मंगाएगा जिस पर मुल्ले खोज तंत्र काम करेगा यहां पर क्विक रिविजिन की बात करें तो किस देश ने कोल एक्सचेंज ट्रेडिंग फ्लैटफॉर्म स्थगित करने का निर्मान लिया है तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है वो है भारत इंडिया ठीक है नेक्स्ट प्रेशन देखेंगे यहां पर क्रिसल लिमिटेड में निर्देशक और मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है वो है उप्षिन नमबर बी माया नायर को यहां पर आप देख सकते हैं फोटोग्राफ में माया आर नायर को क्रिसल लिमिटेड में निर्देशक और मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है उनका सबसे लमबा कारेकाल क्रेडेट इन कम्पनी ट्रांस यूनियन C.I.B.I.L. Limited के साथ सहायक उपाध्यक्ष के रूप में भी था अगले प्रशन की बात करें किस देश के पूर्व स्वास्थ मंत्री मुहम्मद नसीम का करोना वाइरस के कारण निधन हो गया है तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है option number D बांगलादेश यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटोग्राफ में बांगलादेश के पूर्व स्वास्थ मंत्री और अवामी लीग के प्रेजिडियम सदस्य मुहम्मद नसीम का धाका में निधन हो गया वहें बहत्तर वर्श के थे वे 2014 और 2019 के बीच स्वास्थ मंत्री के पद पर रहे उन्हें एक जून को कुरोना वाइरस के लिए साकरात्मक परिक्षन के बाद अस्पताल में भरती कराया गया था यहाँ पर एक कोई क्रिविजिन की बात करें तो आपको बताना है कि इस देश ने प्लाजमा विनिमे की सुविदा के लिए एक ओनलाइन नेट्वर्क से योदा लॉंच किया है यहाँ पर करेक्ट आंसर है बांगलादेश यहाँ और बात करें बांगलादेश की तो इसकी कैपिटल है ढका और इसकी करंसी है बांगलादेशी टका पटाफट से आज के सेशन का एक समरी ले लेते हैं उस PM का बताना है जिसने रिजाइन किया है करप्शन की वज़ा से वह कहां के थे किरगिस्तान के फर्स्ट फीमल हैड जिनको नासा ने हायर किया है वह है कैथी लाइडर्स इंडिया जीपी ए आई का फुल फॉर्म आपको बताना था ग्लोबल पार्टनर्शिप और आर्टिफिशल इंटेलिजेंस इंटरनाशनल योगा डे 2020 की थीम है योगा एट हो और योगा विद फै नाशनलिजम किसने लिखी है दिन्यार पटेल ने फर्स्ट ग्यास ट्रेडिंग फ्लैटफर्म किसने स्टार्ट किया है इंडियान एनर्ज एक्स्चेंज ने डारेक्टर एंड चीफ इंफॉमेशन सेक्योर्टी ऑफिसर क्रिसल लिम्टेट की कौन बन चुकी है माया आर न नाशनलिजम किसने लिखी है तो यह है आज के मारे क्विज के दो प्रश्ट जिसका आपको जवाब नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर देना है और जाने से पहले अगर चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना है और साथ ही साथ यह बैल कॉमेंट सेक्शन में उसके लावा यह सेशन हर रोज